मलिक मोहम्मद जायसी भक्ति काल की निर्गुण भक्ति शाखा के प्रमुख प्रेम मार्गी कवि हैं। उन्होंने पद्मावत, अखरावट, आखिरी कलाम, चित्रावत, मटकावत, नैनावत बहुत सारी किताबें लिखी है और उन्होंने सूफीवाद की झलक अपने साहित्य में दिखाई है। अवधी भाषा का और फारसी का खूब प्रयोग किया है और उनकी जो रचना है पद्मावत, उसके कारण वे ज़्यादा प्रसिद्ध रहे हैं। पद्मावत एक प्रेम आख्यानक काव्य है, एक प्रेम कथा है जिसमें आत्मा और परमात्मा के मिलन का भी वर्णन किया गया है। राजा रतन सेन, नागमती, पद्मावती, अलाउद्दीन खिलजी, राघव चेतन, ये बहुत सारे कैरेक्टर, बहुत सारे पात्र जो है इसका हिस्सा है पद्मावत का। और पद्मावत 1540 में लिखा गया है, अवधी भाषा है, दोहा चौपाई छंद है, सत्तावन खंड है इसमें, खंड मतलब अध्याय। इस किताब की खासियत ये है कि इसमें आत्मा और परमात्मा के मिलन का वर्णन है, बहुत सारे प्रतीकों का प्रयोग किया गया है। जैसे इसमें एक पद है, तन चित्तौड़ मन राजा की ना, तन चित्तौड़ और मन राजा है, ये सिंगल बुद्धि पद्मनी चीना, हृदय सिंहल दीप है और बुद्धि पद्मनी है। तो ये सारी चीज़ें बताई गई है। अलाउद्दीन को आ, माया का प्रतीक बताए बताया गया है, राघव चेतन को शैतान बताया गया है। तो इस तरह से सारे प्रतीक जो है इस किताब में प्रस्तुत किए गए हैं। और जो लेखक है इसका जायसी, जायसी ने कोई धार्मिक जो है वो विद्वेष नहीं दिखाया है और एक मुस्लिम कैरेक्टर को अलाउद्दीन को खलनायक बताया है, हिंदू कैरेक्टर जो है राजा रतन सेन उसको नायक बताया है। तो उनके दिमाग में कहीं कोई ये भावना नहीं थी कि साहब मैं मुस्लिम हूँ तो मुस्लिम को समर सपोर्ट किया जाए और उसकी शान में कसीदे पढ़े जाएँ। तो लिबरल टाइप के व्यक्ति थे वो और उन्होंने बहुत सारी नीति की उपदेश की बातें कही अपनी किताब के माध्यम से। नागमती को आधार बना के बारहमासा वर्णन किया है कि जब राजा रतन सेन पद्मावती को प्राप्त करने के लिए श्रीलंका जाते हैं, सिंहलद्वीप जाते हैं चित्तौड़ से, तो पीछे उनकी पहली पत्नी नागमती कैसे दुखी होती है प्रत्येक महीने के हिसाब से, तो बारह महीने का बारह मासा वर्णन भी उस किताब में आपको मिल जाएगा। उस जो वो किताब है पद्मावत, उसमें आपको बिंब, प्रतीक, फैंटेसी सारी चीज़ें मिलेगी। और इस किताब की विशेषता ये है कि एक तो एक किताब जो है बहुत आकर्षक है, बहुत प्रभावी है, पाठकों पे बड़ा असर छोड़ती है। इसमें धार्मिक समन्वय, हिंदू मुस्लिम का समन्वय किया गया, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया कि साहब मुस्लिम को भी खलनायक बताया है, हिंदू को नायक बता दिया गया है। नारी श्रृंगार का चित्रण है, अवधी भाषा है, दोहा चौपाई छंद है, आत्मा और परमात्मा के समन्वय का चित्रण किया गया है, प्रकृति चित्रण है, दार्शनिकता है, आदर्शवाद है, ये तमाम चीज़ें हैं। और इसके अलावा आपको उस वक्त का जो संस्कृति थी, कल्चर था, उसके भी आपको इसमें दर्शन हो जाएंगे। उस वक्त का जो समाज था, धार्मिक व्यवस्था थी, उसके भी दर्शन आपको हो जाएंगे। गुरु की महिमा का चित्रण क्या है, पद्मावत में जो हीरामन तोता है उसको गुरु का प्रतीक बताया गया है। हालांकि जो पिक्चर बनी है पद्मावत उस, उसमें गुरु का कहीं कोई कैरेक्टर नहीं दिखाया हीरामन तोते का, लेकिन वास्तव में इस किताब में हीरामन तोते का भी वर्णन है। तो 1540 में लिखी गई किताब एक मैसेज देती है धार्मिक समन्वय का और जो है दुष्टता के ऊपर प्रेम की विजय का भी जो है परचम लहराती है। तो ये किताब बहुत बेहतरीन है, आपको पढ़नी चाहिए। जायसी का समस्त साहित्य जो है अनुकरणीय है। Thank you.